बालाघाट में महाशिवरात्रि पर हुए कातिलाना हमले में घायल पूर्व जिला पंचायत सदस्य और बब्बर सेना प्रमुख डाली दमाहे का गोंदिया के निजी अस्पताल में उपचार चल रहा था, जहां 3 मार्च को दोपहर लगभग डेढ़ से दो बजे के बीच उनकी मौत हो गई, जिससे समाज में आक्रोश के चलते बालाघाट में कहीं जगह तोड़फोड़ तो रास्ता बंद दिखा तो मध्य प्रदेश प्रशासन ने धारा 144 लागू कर दी।
बालाघाट में महाशिवरात्रि के दिन पूर्व जिला पंचायत सदस्य और बब्बर सेना के प्रमुख डाली दमाहे पर कातिलाना हमला होने पर घायल अवस्था में महाराष्ट्र के गोंदिया में निजी अस्पताल में ले जाकर उनका इलाज कर रहे थे। तभी 3 मार्च को खबर आई कि लगभग डेढ़ से दो बजे के बीच घायल डाली दमाहे की मौत हो गई। इसके चलते लोधी समाज में आक्रोश का माहौल गर्मा गया। बालाघाट में दंगे जैसी स्थिति बन गई। कुछ कुछ जगह तो तोड़फोड़ और रास्ता जाम की स्थिति निर्माण हो गई, जिसके चलते मध्य प्रदेश प्रशासन ने तत्काल कलम धारा 144 लागू कर दी। बालाघाट लोधी महासभा जिला अध्यक्ष उमेर लिल्हारे ने घायल डाली दमाहे की मौत की पुष्टि करते हुए बताया कि इससे समाज में बहुत आक्रोश का माहौल है। पुलिस यदि जल्द ही पूर्व जिला पंचायत सदस्य और समाज पदाधिकारी की हत्या मामले में ललित पारदी, संजीव भाऊ अग्रवाल और अन्य अपराधियों पर कार्रवाई कर उन्हें गिरफ्तार नहीं करती है तो आगामी सात मार्च को सर्व लोधी समाज बालाघाट बंद आंदोलन कर उग्र प्रदर्शन करेंगे। संपूर्ण प्रकरण को गंभीरता से लेते हुए बालाघाट पुलिस द्वारा नामजद मुख्य आरोपी संजीव उर्फ अग्रवाल को हैदराबाद, तेलंगाना में शमशाबाद पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर अभिरक्षा में ले लिया गया है। बालाघाट से पुलिस टीम आरोपी लाने रवाना हो गई है। बालाघाट से INBCN news के लिए सुरेंद्र चिंधालोरे की रिपोर्ट।